स्वालो दोस्तों स्वागत आप सभी का फिर से हमारी यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है माइन नोट्स फॉर यू तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एडम्स रिपोर्ट के बारें बताऊंगा एडम्स रिपोर्ट जो कि एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है तो आपको इस वीडियो को क्या करना है पूरा एंट तक देखना है तो अगर साथ ही में आपने हमारी प्रीविश वीडियो को नहीं देखा तो जो कि warmthी मैंकाले मिनट के ऊपर यूपर उसको भी आपको जरूर देख लेना है तब ही ये वीडियो आपको समाझ में आ पाएगी अच्छे से, तो इस वीडियो की लिंक में आपको description में दे दूंगा, साथ ही उपर i button में भी दे दूंगा, तो इस वीडियो को भी आप देख लीजेगा, तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं, तो हमारे topic का नाम है Adam's report and its recommendation, तो जो हमारे William Adam थे, इन्हों तो इन रिपोर्ट में क्या था आए जानते हैं सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन देख लेते हैं इनका विलियम एडम थे कौन कहां से आए तो हमारा पहला पॉइंट बताता है विलियम एडम वाज ट्रू इस्कॉलर, सोशल वर्कर एड एडूकेशनिस्ट तो जो हमारे विलियम एडम भाज साब थे यह हमारे एक स्कॉलर थे यानि बहुत ही जानकार व्यक्ति थे साथी में एक सोशल वर्कर थे और एडूकेशनिस्ट थे एडूकेशन के फील्ड में वर्क करते थे और यह हमारे मिशनरी भी थे अगर missionary की बात करें तो ये Christians related होते हैं जो धर्म का प्रचार करते हैं तो ये India इसी view से आये थे कि यहाँ पर आके ये Christianity को propagate कर सके है Christianity को फैला सके है Second point है But after working here, he was truly influenced by Indian culture, knowledge and science and became great supporter of Indian education जब हमारी India में उन्होंने कुछ समय व्यतित किया तो उन्होंने पाया कि जो हमारी knowledge है, culture है, science है वो बहुत ही influential है इसलिए वो यहाँ की knowledge के great supporter बन गए Third point है To reduce the criticism of British education policy Lord William Bank Tick जो कि आपके ति Governor General उसे में appointed William Adam as a special commissioner for educational survey तो जैसे कि मैंने आपको अपनी previous वीडियो मेकाले मिनेट वाली में बताया था कि जो आपके Lord William Bank Tick थे इन्होंने एक education policy निकाली थी British education policy तो इसको बहुत ही बाद में criticize किया गया था इसी criticism को रोकनी के लिए Lord William Bank Tick थे इन्होंने appoint किया था William Adam को as a special commissioner of educational survey in 1835 में और इन्होंने aggregate किया था उनको pay करना का एक हजार रुपया पर मन्त तो इनका काम क्या था इनका काम था कि इनको survey करना था आपका बंगाल and बिहार के areas को और उसके basis पे report देनी थी तो इन्होंने क्या किया था बंगाल और बिहार के areas का सर्वे किया था और उसके बेसिस पे तीन रिपोर्ट्स बनाए थी यानि 1838 में इनकी तीनों रिपोर्ट बनके तयार हुए बट जब सम्मिट करने का समय आया था तो जो आपके गवर्नर जनरल थे विलियम बैंक टिक वो आपके फर्ष्ट रिपोर्ट आय थी 1835 में इसमें इन्होंने डाटा प्रस्तुत किया था बंगाल प्रोविंस का तो बंगाल प्रोविंस उस समय क्या थी बहुत ही बड़ी थी इसमें आपका आज का मॉडरन वेस्ट बंगाल बंगलादेश और जित्ते भी इस्टन ये एरियास ये दिखाई दे रहे हैं तो ये सभी एरियास उसमें आ जाते थे तो इसमें इन्होंने पहला प्रोविंट दिया था यानि बंगाल और बिहार में टोटल एक लाग स्कूल है मिला के और उसमें आपके चार सो पचास बच्चों पर यानि प्रती चार सो पचास बच्चों पर एक स्कूल दिया गया है तो यानि कि ये बहुत यची अमाउट में स्कूल वाँ पर बने हुए थे जो जानि जो रिस सिटीजन थे सोसाइटी के वो स्कूल के लिए जमीन और पैसा दोनों ही डोनेट करते थे थर्ड पॉइंट है जा सैलरी ओफ टीचर्स वर वैरी लोग टीचर्स की सैलरी उस समय बहुत ही कम हुआ करती थी पूर्थ पॉइंट है तो यानि वोमें एजुकेशन को लेके लोगों के मन में बहुत ही डर रहता था लोग अपने यहां की जो लड़कियां होते थे उनको पढ़ाते नहीं थे क्योंकि वो समाज में उस समय लड़कियों को पढ़ाया नहीं जाता था एक कूरीती थी हम लोगों के सुसाइटी में उस समय तो बहुत ही कम लोग जो बहुत ही अमीर लोग होते थे वही लोग केवल पढ़ा पाते थे अपने यहां की गल्स को इसके बाद आपकी आती है सेकेंड रिपोर्ट जो आपकी आई थी तो इसमें जो यह आपका एरिया है वो आपका आता है थाना नटूर का तो इसी का डाटा उन्होंने सेकेंड रिपोर्ट में प्रस्तुत किया था तो यहां आपकी तोटल पपुलेशन थी दो लाग की जिसके उपर केवल 27 स्कूर्स बने हुए थे इसके बाद आपका सेकेंड पॉइंट है इसके बाद आपका सेकेंड पॉइंट है इन टोटल एरिया देयर वर 405 विलिजेस आउट ओव विच टू सिक्ष्टी स्टूडट्स वर पर्सूइंग एजूकेशन यह कि आपके चार सो पांच गावों में केवल 260 बच्चे ही ऐस की उनकी सैलरी केवल 5 रूपी सेन 8 आनास थी पर मन्त जहाँ आपके विलियम आडम थे उनको कि सर्वे करने के लिए एक हजार रुपए पर मंत दिया जा रहा था और वहीं जो टीचर्स थे आपको केवल फाइफ रुपीज और एट आनास पर मंत उनको दिया जा रहा था जो की बहुत ही कम था एंड वो अपने डेली रिक्वार्मेंट्स को भी मीट आउट नहीं कर पाते हैं थल्ड रिपोर्ट है थल्ड रिपोर्ट आपकी आईटी 1838 में इसमें आपका सर्वे किया गया था मुर्शीदाबाद का और बिहार का तो मुर्शीदाबाद में आपको बता दूँ जो आपका जो मौडरन वेस्ट बंगाल है उसमें जो यह एरिया आता है वो आपका कहलाता है मुर्शीदाबाद तो इसमें जो आपका फर्स्ट पॉइंट है तो यानि कि आपके पांच डिस्टिक्स में 2567 स्कूल थे जिसमें से आपके 30,900 स्टूड़न जो की बहुत है अच्छा नमबर है इसके बाद आपका second point है there were separate six schools for girls in which 210 girls were studying तो यानि कि आपका women education के लिए girls education के लिए separate six schools थे जिसमें आपकी 210 girls थी वो study कर रही थी इसके बाद आपका third point है bangla sanskrit and hindi was studied by hindu and arabic and persian was studied by muslim आपकी bangla sanskrit और hindi जो language थी वो आपके hindu study करते थे और arabic और persian language जो थी वो आपके muslim से study करते थे इसके बाद आपका fourth point है English was also taught in schools of which total 250 students were taught यानि कि कुछ schools में English भी पढ़ाई जाते थी जिसमें आपके 250 students ऐसे थे जो कि उसमें English की education भी ले रहे थे मुझे सीधा बाद और बिहार में इसके बाद आता आपका educational policy of Adam तो Adam ने अपनी report और survey की basis पे अपनी education policy बनाई थी जिसमें उन्होंने कुछ important points दिये थे जो कि मैंने याप पर बता हैं आपको इसमें पहला point आपका हता है the filtration principle is anti-mass education and it shouldn't be implemented तो filtration principle मैंने जैसा कि आपको पहली वीडियो में में काले वाली वीडियो में बताया था कि जो filtration principle आपका होता है इसमें क्या होता था कि आपकी जो society में कुछ लोग होते थे उपर top level में जो लोग रहते थे केवल उन्ही को educate किया जाता था और जो education थी आपका धीरे धीरे होते हुए निचले इस तरकी जो लोग होते थे उन तक भी education पहुँच जाती थी ये थी आपकी filtration principle तो इसमें उन्होंने कहा कि filtration principle वो आपका anti-mass है यानि कि यहाँ पे सभी लोगों को education देने की बात नहीं की जा रही है जो कि बहुत ही गलत बात है इसलिए वो चाते थे कि इस filtration principle को implement ना किया जाए second point आपका आता है मकतब, मदर्सा and part salas are main code of national education उन्होंने बताये कि जो आपके मकतब, मदर्सा और part salas थे वो national education देने के लिए बहुत ही important एक link थे अगर हम national education लोगों को देना चाते हैं तो हम लोगों को मकतब, मदर्सा और part salas को develop करना होगा तभी लोगों को हम लोग national level पे educate कर पाएंगे third point उन्होंने बताया था for public education one district education officers would be appointed in each district यानि कि हम लोगों को हर district में एक district education officer को appoint करना चाहिए जो कि वहाँ पे teachers कितने नंबर में available हैं, schools में ये चेक कर सके, education का क्या level है, इन सब चीजों पे ध्यान दे सके, इसलिए हर district में एक district education officer होना चाहिए fourth point है आपका text book should be arranged by the help of Indian and western education expert जैसे कि मैंने आपको previous वीडियो में काले वाली में बताया था कि जो हमारे Lord में काले थे, उन्होंने oriental literature को सरा सर नकार दिया था और उसके लिए fund देना भी बंद कर दिया था इसकी जगा Adam चाहते था कि जो हम लोगों की text book बने वो हमारे Indian और western education experts हो, वो मिलके उसको बनाएं finally Adam presented this report to Lord Auckland and he rejected all points of this report तो जब Adam ने ये report Lord Auckland के सामने प्रस्तुत करी थी तो उन्होंने इसके सभी points को सरा सर रिजेक्ट कर दिया था इसके क्या reasons थे, आईए हम लोग जानते है cause of rejection of Adam's report Adam presented many important suggestions for upliftment of Indian education system Adam ने जैसा कि आप सभी जानते हैं Indian education system के upliftment के लिए बहुत थी important suggestions दिया थे बट फिर भी इनको reject कर दिया था क्यूं इसके लिए पहला point है on 7 March 1835 Lord William Bank Tick accepted Macaulay Minute तो जैसे कि मैंने आपको Macaulay Minute वाली वीडियो में बताया था कि आपका 7 March 1835 में जो Lord William Bank Tick थे उन्होंने Macaulay Minute को accept कर लिया था और उसी के basis पे उन्होंने national policy of British government को execute किया था यानि कि उसको national level पे उन्होंने execute कर दिया था उसी के 13 days बाद ही Lord Bank Tick ने अपना resignation दिया और इसके साथ ही वो England वापस चले गया और उनकी जगह आया कौन था उनकी जगह आया था आपके Lord Auckland तो पहले आपके थे Lord Bank Tick और उनके resignation के वाद आपके Lord Auckland New Governor General बनके इंडिया आया थे तो जब यह report आपकी Lord Auckland के सामने पेश करी गए थी तो जो आपके Lord मैकाले थे जो कि उसमें head थे public inspection committee के अब वो public inspection committee के head कैसे बने इसके लिए आपको मैकाले मिनिट वाली वीडियो देखनी पड़ेगी इसलिए मैं आपसे कहना चाता हूँ कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए का तभी ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आप आएगी अब लॉर्ड मैकाले जो कि उसमें public inspection committee के head थे उन्होंने Adams की report को अपोस कर दिया अब जब उन्होंने अपोस कर दिया इसी विज़े से Lord Auckland ने भी इसको reject कर दिया क्योंकि इस report में ऐसी बहुत सी points थे जो कि वो government नहीं चाहते थे कि implement करी जाए इसलिए इस report को reject कर दिया गया इसे के साथ Adam ने जो तीन साल मेहनत करी थी इन reports को बनाने के लिए उन्होंने बहुत जगा पे surveys किये थे उस report का कोई भी value नहीं रह गी इसी के साथ ही हमारा यह topic complete होता हूँ आशा करता हूँ कि यह सभी points आपको समझ में आए होगे अगर यह video आपको अच्छे से समझ में आई होगी तो आप इस video को जूर लाइक कर दीजेगा और साथ ही में अगर आपको कोई भी doubt होगा तो आप हमसे comment box में जाके पूछिएगा मैं उस doubt को clear करने के कोशिश करूँगा और साथ ही में इस video को share करिए अपने दोस्तों में ताकि उनका भी फायदा हो सके इसी के साथ हमाई चैनल को subscribe कर लीजी क्योंकि आगे आने वाली वीडियो भी आपके लिए बहुत ही important होने वाली है और इन वीडियो की में एक playlist बना दूँग ताकि आपको इनको पढ़ने में आसानी हो सके इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तिल दन थाक्स फवाचिंग